नमस्कार, जय हिंद साथियों, मैं आपका साथी राजपाल स्वागत करता हूं मेरे सभी बलवान और विद्वान साथियों का Study Exam Academy में। हमारा सगड़ा पढ़ाई का शौकीन जीवड़ा क्लास में लाइव जुड़ जाओ साई। हाँ, थाको साथी राजपाल आ चुकी है क्लास के मायने। सभी दोस्तों का welcome रहेगा। सभी साथी एक बार क्लास को दबाकर तोड़ मरोड़ कर लाइक और शेयर कर दें। पहला सवाल आपके सामने है कि बनास नदी त्रिवेणी संगम का निर्माण नदियों के साथ में करती है। गुरुजी आ किसी नदी है? अरे आ जीवड़ा बनास नदी है। गुरुजी आ बनास नदी कठू निकले है? अरे जीवड़ा आ बनास नदी निकले है खमनोर की पहाड़ियों। ए खमनोर की पहाड़ियां कठे है गुरुजी? आ है सा राजसमंद जिले में। किसो जिलो है? राजसमंद जिले से निकलती। ठीक है, अब यहां पर त्रिवेणी संगम का मतलब होता है जहां पर तीन नदियां आकर मिलती है। तो गुरुजी एक तो बनास होगी, ठीक है, और एक हो गई बेड़च और एक हो गई मेनाल। बीबीएम, इसका एक ट्रिक है, बीबीएम, बनास, बेड़च और मेनाल। तो ये तीन नदियां साय मिले। ए आंसर अपना क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। बनास नदी एक और यहां पर त्रिवेणी संगम बनाती है, एक दूसरा संग, त्रिवेणी संगम और बनाती है। एक तो बनास हो गई, एक हो गई चंबल, क्योंकि ये चंबल की सहायक नदी है बनास, चंबल, और एक हो गई सीप, ये सवाई माधोपुर में बनाती है भाई त्रिवेणी संगम। तो ये ध्यान रख लेना, बनास नदी ऐसी नदी है जो जिस पर दो बार त्रिवेणी संगम बनता है, तीन नदियां आकर मिलती है त्रिवेणी संगम, और एग्जाम में पूछा भी जाता है। ठीक है साहब, चलो अगला सवाल देखते हैं। सेकंड सवाल है कि धन्ना भगत के गुरु कौन थे? बताओ देखा नहीं। धन्ना भगत के गुरु कबीर, नानक, रामानंद या नामदेव? तो धन्ना भगत के गुरु का नाम था रामानंद। किसानंद आसाय रामानंद जी। जक्का भी साथी बी आंसर बता रहा है बस सगड़ा को राइट है। नेक्स्ट अगला सवाल, राजस्थान का प्रथम विश्वविद्यालय जिसने 8 जनवरी 2022 को अपना 75वां स्थापना दिवस मनाया। ये करंट का सवाल है, फिर भी हम कर लेते हैं, इसको लपेटे में ले लेते हैं। जोधपुर विश्वविद्यालय, कोटा, राजस्थान विश्वविद्यालय या उदयपुर विश्वविद्यालय। तो ना विश्वविद्यालय बड़ा है राजस्थान का सबसे, इसीलिए सवाल पूछा जाता है। छोटा है उसका थोड़ा सवाल कम पूछने का चांसेस रहता है। तो राइट आंसर हो जाएगा जोधपुर विश्वविद्यालय। किसु ऐसा है? जोधपुर, सॉरी राजस्थान विश्वविद्यालय, जोधपुर नहीं, कौन सा है? राजस्थान विश्वविद्यालय जयपुर में है। तो सी आंसर अपना करेक्ट हो जाएगा। भगत पंथ के प्रतिपादक कौन थे? मोतीलाल तेजावत, गोविंद गिरी, रूपाजी, विजय सिंह पथिक। भगत पंथ के प्रतिपादक का नाम पूछा गया है। जल्दी से कमेंट करें भाई, जिस भी नौजवान और विद्वान साथी को आंसर आ रहा है जल्दी से एक बार कमेंट करें भाई। देखा देखा नहीं जीवड़ा कौन कौन को सही उत्तर आवे।
कौन थे? भगत पंथ के प्रतिपादक थे दोस्तों गोविंद गिरी। कौन सा गोविंद गिरी। तो भी उत्तर आपको कहीं जी बिल्कुल सगड़ा को राइट हो जी। चलो अगला सवाल देखते हैं, स्वतंत्र बावनी की रचना किसने की? फागू महाराज, ठाकुर ओंकार सिंह, दुलिया राणा, तेज कवि जैसलमेरी ने। स्वतंत्र बावनी की रचना कौन करी रहे जीवड़ा बताओ देखें। राइट आंसर देना भाई, गलत बता रहे हो फिर भी कमेंट करो, जिसको नहीं आ रहा है वो इसको भी कमेंट करना है, लेकिन कमेंट आपको जरूर करना है। तेज कवि जैसलमेरी, डी आंसर अपना क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा, जो भी साथी डी बता रहे हैं। निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित कोनी, किसो जीवड़ा सुमेलित कोनी रहे? अब बताओ देखनी। पहला है कि तांबा सिंगाना, तो ये आपका राइट हो जाएगा। अबरक जामसर, सीसा और जस्ता राजपुरा दरीबा और टंगस्टन डेगना नागौर। तो अपना बी आंसर है वो क्या हो जाएगा? ठीक है, चलो अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट सवाल आपके सामने कि छगनवेन ने सर्वोदय गतिविधियों के लिए राजस्थान के किस क्षेत्र को चुना? राजस्थान के किस क्षेत्र को चुना बताओ देखें। राइट आंसर क्या हो जाएगा? कमेंट करो, किसको आ रहा है किसको नहीं आ रहा है पता चल जाएगा। अभी मैं एक बार कमेंट वगैरह देख लेता हूं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? खिंचन जोधपुर। बहुत ही बढ़िया, जो साथी सी आंसर दे रहे हैं खिंचन जोधपुर, उन सभी का राइट आ चुका है। अगला सवाल, 2021 में राजस्थान के कौन से जिले में द्वितीय न्यूनतम वन प्रतिशत वन प्रतिशत क्षेत्र रहा? कौन से जिले में न्यूनतम वन प्रतिशत? वैसे तो न्यूनतम है जैसलमेर में है सबसे कम, लेकिन यहां पर दूसरा पूछा कर रहा है दोस्त, दूसरा पूछा गया है तो न्यूनतम द्वितीय आपको बताना है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? द्वितीय, पहला जैसलमेर है और द्वितीय हो जाएगा आपका चूरू। कौन सा हो जाएगा भाई? चूरू जिला हो जाएगा। राजस्थान में सबसे ज्यादा गर्मी और सबसे ज्यादा सर्दी किस जिले में? तो वो आपका चूरू जिला है।
राजस्थान के किस जिले की सरस डेयरी ने 17 अगस्त 2022 को अपनी स्वर्ण जयंती मनाई? तो कहीं ना कहीं रीजन है कि इस सरस डेयरी को सवाल आई है, जटो अपन पतो होना चाहिए डेयरी है जो राजस्थान की प्रथम डेयरी है। अजमेर, अलवर, जयपुर और किशनगढ़। उस डेयरी का नाम क्या है? उस डेयरी का नाम है दोस्तों, क्या नाम है भाई? पद्मा डेयरी। क्या नाम है? पद्मा डेयरी। और यह है कहां पर? राजस्थान की प्रथम डेयरी अजमेर में है। कहां पर है? अजमेर में। हाँ, अगला सवाल देख लेते हैं। ये लो सा अगलो सवाल था के सामने आएगा स्क्रीन पर। निम्नलिखित आमेर के शासकों में से किसने तीन मुगल बादशाह जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब के शासनकाल में मुगल दरबार में सेवाएं दी? सवाई जयसिंह, मानसिंह, भगवान दास, मिर्जा राजा जयसिंह। कहने का मतलब सीधा साधा है, जिन्हें तीन मुगलों की सेवा की वो शासक कौन था? तो उस शासक का नाम था मिर्जा राजा जयसिंह। मिर्जा राजा जयसिंह ये अपने जयपुर के शासक थे। इन्होंने किन किन की सेवा की? तो ध्यान रख लेना, जहांगीर, बाद शाहजहां और औरंगजेब की। तो यहां से एक सवाल और बनता है कि मिर्जा राजा जयसिंह को, ये मिर्जा एक उपाधि थी, इन मुगलों ने दी थी, तो ये मिर्जा की उपाधि किसने दी? इन तीनों में से मिर्जा राजा जयसिंह को मिर्जा की उपाधि किसके द्वारा दी गई वो आपको बताना है, कमेंट करना है। देखते हैं, चलो। किराडू का सोमेश्वर मंदिर किस स्थापत्य कला से संबंधित है? गुर्जर प्रतिहार, गुप्त, मौर्य या पंचायतन? किराडू का जो सोमेश्वर मंदिर है किस स्थापत्य कला से संबंधित है दोस्तों? तो ये आपका हो जाएगा कौन सी? गुर्जर प्रतिहार। बिल्कुल ए आंसर अपना राइट आ चुका है। जो साथी ए बता रहे हैं गुर्जर प्रतिहार, उन सभी का यहां पर करेक्ट आंसर होगा। अगला सवाल है कि दामना नामक आभूषण कहां पर धारण किया जाता है? अंगुलियां, पैर में, कमर में, गले में की दामन नीचे पैरी जूती। आज जीवड़ा जूती पैर ली। और ये देखो जो अंगुलियां होती है ना, हाँ हाथों की, इनमें ये पूरी अंगुलियों में धारण किया जाने वाला आभूषण है दामना, अंगुलियों में पहना जाता है। तो ए आंसर अपना राइट हो जाएगा। अगलो सवाल है कि ढोला मारूरा दोहा का रचयिता कौन है? नरपति नाहलेख, आसानंद, कवि कलोल या बिट्ठू सुजा? ढोला मारूरा दोहा के रचयिता कौन है सर? बताओ देखने। तो राइट आंसर बताएं, देखें जिस भी विद्वान को आ रहा है, मैं देख लेता हूं एक बार। बिल्कुल गुड इवनिंग, वेलकम साई, सगला साथियों को स्वागत है। सगला साथी एक बार क्लास ने लाइक और शेयर करें। कवि, कवि कलोल क्या हो जाएगा भाई? सी आंसर अपना राइट हो जाएगा। जो साथी सी आंसर दे रहे हैं सभी का राइट है। अगलो सवाल है कि शुभ शक्ति योजना 2022 के अंतर्गत राजस्थान सरकार महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करती है। महिलाएं आत्मनिर्भर बनना चाहती है तो शुभ शक्ति योजना है भाई 2022 में शुरू हुई थी। इसमें कितने पैसे दिए जा रहे हैं महिलाओं को वो आपको बताना है, कितनी राशि दी जा रही है।
तो इस योजना के तहत जितनी भी महिलाएं हैं जो आत्मनिर्भर बनना चाहती है, अपना खुद का कुछ काम करना चाहती है, तो उनको पचपन हजार रुपए दिए जा रहे हैं राज्य सरकार के द्वारा। बहुत ही बढ़िया। चलो अगलो सवाल देखा, दुर्लभ बीमारियों से ग्रस्त बच्चों और वयस्कों के लिए क्राउड फंडिंग के लिए सरकार ने किस पोर्टल को लॉन्च किया है? जो बीमारियां हैं उनसे जो ग्रसित बच्चे हैं और जो वयस्क हैं उनके लिए क्राउड फंडिंग, राज संबल, दुर्लभ बीमारी या राज फंडिंग, कौन सा पोर्टल है जो लॉन्च किया गया है सरकार के द्वारा? तो इसके लिए दोस्तों क्या हो जाएगा राइट आंसर? कमेंट करो देखे किस किस का राइट आवे, कौन कौन को सही उत्तर आई। तो राइट उत्तर हुई सा बी राज संबल। जका भी मारा जीवड़ा बी आंसर बता रहा है बस अगला को सही है। स्वास्थ्य विभाग राजस्थान ने तक टीबी को खत्म करने के लक्ष्य को प्राप्त करने के उद्देश्य से टीबी मुक्त राजस्थान अभियान प्रारंभ किया है। कहबा को मतलब है कि कुष्ठ रोग है जो टीबी है, इसको समाप्त करने के लिए राजस्थान सरकार ने एक लक्ष्य रखा है कि भाई 2020, 25, 30 तक हम इस टीबी से राजस्थान को मुक्त कर देंगे, कोई मरीज टीबी का नहीं मिलेगा। तो ये टारगेट कब तक रखा गया है? 2023, 24, 25 या 26। तो ये टारगेट है अपना 2025 तक। 2025 तक राजस्थान को टीबी मुक्त करना है। हाँ, अगला सवाल देखते हैं। राष्ट्रीय स्तर का फोरेंसिक साइंस संस्थान कहां पर शुरू किया जाएगा? जोधपुर, जयपुर, कोटा या बीकानेर में। फोरेंसिक साइंस संस्थान कहां पर शुरू किया जाएगा? नेशनल स्तर का राजस्थान में किया जाएगा, तो निश्चित तौर से एग्जाम में सवाल पूछा जाएगा। तो ध्यान रख लेना दोस्तों, जयपुर में नहीं किया जाएगा, ये जोधपुर में किया जाएगा। जो साथी जयपुर बता रहे हैं उनका गलत है, जोधपुर अपना क्या हो जाएगा, राइट आंसर होगा। किस झील का निर्माण अठारह सौ बानवे के दौरान अकाल राहत कार्यों के तहत करवाया गया? राजसमंद, फतेह सागर, फॉय सागर या नक्की झील? और नक्की झील कटे माउंट आबू सिरोही में, राजस्थान की सबसे ऊंची झील है। इस पर बहुत सारी देखो बातें हैं कि नक्की झील इसको देवताओं ने नाखूनों से खोदकर बनाया, ये कहने की बातें हैं, लेकिन एक उल्का पिंड गिरने से इस झील का निर्माण हुआ है। राजस्थान की सबसे ऊंची झील है नक्की झील, माउंट आबू सिरोही। तो अकाल राहत कार्यों के तहत अठारह सौ बानवे में कौन सी झील का निर्माण करवाया गया? फॉय सागर झील का। कौन सी है? बिल्कुल फॉय सागर झील है। सी आंसर अपना क्या हो जाएगा भाई, राइट आंसर होगा। अगला सवाल है कि जगदीप धनखड़ जो राजस्थान के रहने वाले हैं, भारत के कौन से उपराष्ट्रपति बने? तेरहवें, बारहवें, पंद्रहवें या चौदहवें? जगदीप धनखड़ का नाम आया है तो निश्चित तौर से एग्जाम में सवाल पूछा गया, ये पूछा जा चुका है। तो ये उपराष्ट्रपति बने थे, कौन से नंबर के बने? तो ये चौदहवें उपराष्ट्रपति थे। डी आंसर अपना क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा।
सीता माता वन्यजीव अभयारण्य राजस्थान के कौन से जिले में है? सिरोही, प्रतापगढ़, उदयपुर या कोटा। उड़न गिलहरी के लिए ये प्रसिद्ध है। यहाँ पर आपको उड़ने वाली उड़न गिलहरियां आपको सबसे ज्यादा मिलेगी सीता माता वन्यजीव अभयारण्य में। तो यह चीज भी हमें पता होनी साथ में जरूरी है। कहां पर है भाई सीता माता वन्यजीव अभयारण्य? बिल्कुल प्रतापगढ़ जिले में है। प्रतापगढ़ जो कि राजस्थान का राजस्थान का तैतीसवां नवगठित जिला है। राजस्थान का तैतीसवां नवगठित जिला प्रतापगढ़। रणथंभौर के चौहान वंश का संस्थापक कौन था? गोविंदराज, हमीर, विग्रहराज चतुर्थ, कीर्तिपाल। दोस्तों रणथंभौर का जो चौहान वंश है इसमें एक वीर योद्धा हुए थे, वीर शासक हुए थे, उनका नाम था राजा हमीर, जिसे हम हटी राजा भी कहते हैं। क्या कहते हैं? हटी राजा इन्हें कहते हैं हमीर को। बिल्कुल। चौहान वंश का संस्थापक था गोविंद राज। कौन थे? गोविंद राज जी ये संस्थापक थे। ए आंसर अपना क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। तो जो साथी गोविंद राज बता रहे हैं उन सबका राइट है। कामड़िया पंथ के संस्थापक संत रामदेव, संत धन्ना, संत पीपा, संत रामचरण। कामड़िया पंथ, कामड़िया पंथ की जो महिलाएं होती है ये ध्यान रख लेना, एक नृत्य करती है, उस नृत्य का नाम है तेहरे ताली। इसमें तेरह मंजीरे बांधकर महिलाओं के द्वारा रामदेव जी का जब मेला लगता है रुणेचा जैसलमेर में, तो उस समय रामदेव जी के मेले में ये तेरह ताली नृत्य ये किया जाता है। इसके संस्थापक संत रामदेव जी है खुद। कौन है भाई? रामदेव जी है। और रामदेव जी एकमात्र ऐसे लोक देवता है जो कवि भी थे। इन्होंने एक ग्रंथ लिखा था, उस ग्रंथ का नाम था चौबीस बाणियां। ये कवि भी थे, ध्यान रख लेना, चौबीस बाणियां उन्होंने एक ग्रंथ लिखा था रामदेव जी ने। तो रामदेव जी के बारे में आप बहुत सारी चीजें हैं जो हमें पता होनी चाहिए। इनकी जो पचरंगी ध्वजा होती है, देखो ध्वजा होती है जितने भी लोक देवता है उनकी, हाँ ये अपने मारवाड़ के पांच पीरों में शामिल है रामदेव जी। इनकी ध्वजा को बोलते हैं नेजा। क्या बोलते हैं भाई? नेजा बोलते हैं। इनके मेघवाल जाति के जग भक्त होते हैं रामदेव जी के, उनको रिखिया बोलते हैं। क्या बोलते हैं भाई? रिखिया। इनका जो मंदिर होता है जो गांव में खेजड़ी के वृक्ष के नीचे वगैरह, तो उससे क्या देवरा बोलते हैं इनको, उसको क्या बोलते हैं? देवरा भी बोला जाता है। तो रामदेव जी के बारे में बहुत सारी चीजें हैं। इसके अलावा ये पंच पीरों में शामिल है। मारवाड़ में पांच पीर हुए हैं, तो पंच पीरों में रामदेव जी क्या है अपने शामिल है। पांच पीर कौन कौन से? एक तो रामदेव जी खुद हो गए, एक अपने गोगा जी हो गए। कौन हो गए भाई? गोगा जी। इसके अलावा एक हो गए आपके रामदेव जी, गोगा जी, पाबू जी, पाबू जी हो गए। एक आपके हो गए हड़बू जी, हड़बू जी सांकला, हड़बू जी, और एक हो गए मेहा जी मांगलिया, मेहा जी। तो ये टोटल चार और एक रामदेव जी पांच संत, पांच पंचपीरों में आते हैं, लोक देवता है। इसके अलावा एक तेजा जी है। तेजा जी ध्यान रख लेना, एग्जाम में पूछा जाता है, तेजा जी पंचपीरों में शामिल नहीं है, ये पंचपीरों में नहीं आते। तो इतनी चीजें हैं जो मैंने आपको बताई, ध्यान रख लेना। जो भी आपको वैसे पता होगा मैं बताता रहता हूँ ये चीजें बार बार आपको, ताकि आपका रिवीजन होता रहे। अगला सवाल, राजस्थान में राजस्व बोर्ड की स्थापना कब की गई?
तो राजस्थान में राजस्व बोर्ड की स्थापना कब हुई? 1948, 49, 50 और उन्नीस सौ इक्यावन। कमेंट करो देखिए किस किस का करेक्ट आता है। राजस्व बोर्ड की स्थापना कब हुई रे जीवड़ा? उन्नीस सौ उनचास में हुई सा। बी आंसर अपना क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। कौन सा युगम सही सुमेलित कोनी? नदी और भी की सहायक नदी पूछोड़ी है, नदी और उसकी सहायक नदी पूछी गई है। चंबल की सहायक नदी बनास है, मैंने आपको पहले भी बता चुका हूं। एक एक नदी और है देखो, सीप, चंबल, बनास और सीप, ये तीनों नदियां जहां पर आकर मिलती है वहां पर एक त्रिवेणी संगम बनता है सवाई माधोपुर में। तो चंबल की बनास हो गई सहायक नदी। वैसे तो सबसे लंबी नदी चंबल है, लेकिन राजस्थान में अंत्य प्रवाह की दृष्टि से सबसे लंबी नदी बनास है। बनास और बेड़च ये भी है। लूणी की सहायक नदी सुकड़ी है और काली सिंध की कोठारी ये आपकी क्या हो जाएगी? गलत हो जाएगी, ये सहायक नदी नहीं है। तो डी आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट होगा। जोधपुर सभ्यता किस नदी के तट पर स्थित है? साबी, कोठारी, बेड़च या लूणी? जोधपुर सभ्यता किस नदी के तट पर है? तो ये आपकी जोधपुरा सभ्यता है, ये साबी नदी के तट पर है। कौन सी नदी है? जोधपुरा सभ्यता ये जोधपुर में नहीं है, ध्यान रख लेना, ये जोधपुरा जयपुर में है। कहां पर है? जयपुर में है। तो ये ऐसा नहीं कि आप जोधपुर देखकर जोधपुरी करके आ जाओ। अगला सवाल है कि चंग नृत्य राजस्थान के किस क्षेत्र से संबंधित है? शेखावाटी, डूंगरपुर, भरतपुर और दौसा। अभी होली का जो उत्सव था इस पर आप सभी को पता है चंग बाजे रहे होली में जीवड़ा है, और सबसे ज्यादा जो चंग नृत्य किया जाता है राजस्थान में वो सबसे ज्यादा आपका शेखावाटी क्षेत्र का प्रसिद्ध है। किस क्षेत्र का है? शेखावाटी, जो आपके सीकर, झुंझुनू वगैरह जो जिले आते हैं इनमें सबसे ज्यादा ये किया जाता है। फड़ चित्रण के लिए जाना जाता है शाहपुरा, चित्तौड़गढ़, नाथ द्वारा, राजसमंद, किशनगढ़, अजमेर। फड़ चित्रण के लिए तो शाहपुरा जाना जाता है। और शाहपुरा, शाहपुरा है कहां पर? शाहपुरा ये भीलवाड़ा जिले में। कौन से जिले में भाई? भीलवाड़ा में है। फड़ चित्रण के लिए प्रसिद्ध है। राजस्थान निम्न में से किस खनिज का एकमात्र उत्पादक है? सीसा, अभ्रक, तांबा, वोलेस्टोनाइट या सेलेनाइट। राजस्थान किस खनिज का एकमात्र उत्पादक है? राजस्थान का एकाधिकार है तो वो आपका हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा? वोलेस्टोनाइट। जो भी विद्वान सी आंसर दे रहे हैं उन सभी का क्या हो जाएगा? राइट आंसर माना जाएगा।
हाँ, अगला देखते हैं नेक्स्ट। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राजस्थान में एजेंट टू गवर्नर जनरल कौन था? एजीजी। एजीजी यानी एजेंट टू गवर्नर जनरल। तो राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था उस समय सबसे पहले नसीराबाद छावनी में हुआ था। कौन सी छावनी थी? नसीराबाद। इस समय यहां पर नसीराबाद में यहां पर विद्रोह होता है। उस समय ये एजीजी कहां पर बैठा था? ये माउंट आबू में बैठा था, माउंट आबू सिरोही। गर्मियों का दिन था और एजीजी कौन था? पैट्रिक जॉर्ज लॉरेंस, लॉरेंस था। ए आंसर अपना राइट हो जाएगा। उसके बाद में ये अजमेर आता है। जागीर शब्द किस भाषा से लिया गया? हिंदी, मारवाड़ी, संस्कृत या फारसी? एक शब्द होता है जागीर। क्या होता है? अरे हमारी जागीर है, बाप दादा की जागीर है, क्या है ना अपन मारवाड़ी में कि माँ के बाप दादा की जागीर ऐसा। तो ये जागीर शब्द किस भाषा का है ये बताना है। मरवा दिया है, बार बार नाम लेते हैं वो पता ही नहीं हम किस भाषा का नाम ले रहे हैं। तो ये जागीर आपका फारसी है। कौन सा है भाई? फारसी भाषा का है। D is correct. Rajasthan की बीसवीं पशु गणना के अनुसार निम्न में से कौन से जिले में मवेशियों की संख्या सर्वोच्च तीसरे स्थान पर है? बीसवीं राजस्थान की जो पशु गणना हुई थी दोस्तों ये 2019 में, ये ध्यान रख लेना, प्रथम डिजिटल पशु गणना हुई थी, प्रथम डिजिटल पशु गणना हुई थी बिल्कुल। बाड़मेर, जोधपुर, बीकानेर या उदयपुर। पशु गणना उस टाइम मैंने पढ़ाई भी थी जब 2019 में हुई थी, यूट्यूब पर देख लेना वीडियो, आपको पूरी पशु गणना का मिल जाएगा। तो सर्वोच्च तीसरे स्थान पर किसका है बताओ, देके कमेंट करो। अगला सवाल देखते हैं। चीर पटोरी क्या है? साड़ी है, पगड़ी है, जूती है या घर है? चीर पटोरी क्या है? तो ये एक प्रकार की साड़ी का प्रकार है। ये क्या होती है? एक प्रकार की साड़ी वैसा। राजस्थान के किस जिले में यूरेनियम प्रोजेक्ट स्थापित किया जाएगा? पाली, सीकर, जैसलमेर, जालोर किया जा चुका है। यूरेनियम प्रोजेक्ट राजस्थान के कौन से जिले में? कौन सा जिला है भाई? जल्दी से कमेंट करो जिसको भी आंसर आ रहा है। क्या हो जाएगा? सीकर। कौन सा है? सीकर जिला है। बी आंसर अपना राइट हो जाएगा। जो साथी बी बता रहे हैं उन सभी का करेक्ट आंसर होगा। निम्न चोटियों को ऊंचाई के आधार पर अवरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। अरावली पर्वतमाला सबसे प्राचीन पर्वतमाला है, इसकी चोटियां आपको दे दी गई है। और अवरोही, आरोही और अवरोही दो क्रम होते हैं। अवरोही हमें पूछा गया है तो इसलिए आप ध्यान रख लेना। सबसे पहले हो जाएगी टोडगढ़। देखो वैसे तो अरावली पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी है, उसका नाम क्या है? गुरु शिखर। गुरु शिखर है 1722 मीटर। उसके बाद में शहर है, लेकिन गुरु शिखर शहर वो दिलवाड़ा वगैरह यहाँ पर है ही नहीं ऑप्शन में, तो उसके बाद में हो जाएगी टोडगढ़। क्या हो जाएगी? टोडगढ़। उसके बाद में खो, फिर नागपाड़ और फिर वेराज। तो जो भी साथी बी आंसर बता रहे हैं, बी अपना क्या हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
किस ताम्रपत्र से रानी कर्मावती के जोहर का पता चलता है? रानी कर्मावती, हाड़ी रानी कर्मावती, गुरुजी इसने जोहर कब किया था, ये कहाँ की महारानी थी? ये अपनी मेवाड़ की महारानी थी, चित्तौड़ की। हाँ, तो मेवाड़ की महारानी थी हाड़ी रानी कर्मावती। 1534 और 35 में इन्होंने जोहर किया था। इसका रीजन क्या था, किसने आक्रमण किया था? गुजरात के, गुजरात के बहादुर शाह ने यहाँ पर क्या किया था, आक्रमण कर दिया था। उस समय यहाँ के शासक कौन थे? उस समय यहाँ का शासक था विक्रमादित्य। विक्रमादित्य ये छोटा सा बच्चा था बेचारा, ये इसकी माता थी। हाँ, विक्रमादित्य बच्चा था, इसको ननियाल भेज दिया जाता है। बहादुर शाह गुजरात का शासक आक्रमण करता है मेवाड़ पर, और उसी समय हाड़ी रानी कर्मावती ने राखी भेजी थी, यानी मदद मांगी थी मुगल बादशाह हुमायूं से। हुमायूं से को राखी भेजी, लेकिन हुमायूं खुद युद्ध में उलझा हुआ था, इसलिए हुमायूं सहायता करने के लिए नहीं पहुंच पाता है। बाद में यहाँ पर क्या होता है, साका होता है दोस्तों, जौहर होता है, केसरिया होता है। ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। हाँ चलो, तो कौन सा यहाँ पर पता चलता है, कौन से ताम्रपत्र से? पूर्व ताम्रपत्र से। पूर्व ताम्रपत्र हो जाएगा, ए आंसर अपना करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल है कि मंगला तेल क्षेत्र किस जिले में है? जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर या पाली? मंगला तेल क्षेत्र कौन से जिले में है? जल्दी से कमेंट करो देखे जिसको भी आंसर आ रहा है। मंगला तेल क्षेत्र कहां पर है? बाड़मेर। बाड़मेर कौन कौन बता रहे हैं? कुछ विद्यार्थी जैसलमेर भी बता रहे हैं। बिल्कुल बाड़मेर भी आंसर राइट होगा। तो दोस्तों आज के लिए कुछ इतने ही सवाल थे, कितने आपके राइट हुए हैं, क्या आपका स्कोर रहा है। और जिन भी साथियों का Rajasthan Highcourt LDC का एग्जाम है, उन सभी दोस्तों को हमारी Study Exam Academy टीम की तरफ से बेस्ट ऑफ लक, और अच्छे से एग्जाम देना, घबराना नहीं है। जैसा भी पेपर होगा, कभी पेपर का लेवल कुछ बिल्कुल जीरो आ जाता है, कभी मीडियम आ जाता है, कभी हार्ड आ जाता है, तो ये चलता रहता है। जितना ज़्यादा पेपर आपको हार्ड लगता है तो समझ लेना कि मेरिट कम रहेगी, इजी आ रहा है तो समझ लेना मेरिट ज़्यादा रहेगी। तो बिल्कुल इन चीज़ों का आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, और ज्ञान भी अपन हुआ है आवे बे सवालों को आंसर अपन पहले देना है, बहुत ही अच्छी ढंग को पेपर करना है, ठीक है। तो सभी दोस्तों को बिल्कुल बेस्ट ऑफ लक, धन्यवाद, जय हिंद, नमस्कार।